भारत और इंग्लैंड के बीच तीसरा टेस्ट मैच राजकोट के सौ राष्ट्र क्रिकेट एसोसियेशन स्टेडियम में खेला जाएगा पांच मैच की टेस्ट सीरीज एक एंक से बराबरी पर चल रही है और सीरीज के अगले तीन मैच में भारत के लिए मुश्किलें बढ़ने वाली है क्योंकि कई स्टार खिलाडी तीसरे मैच में नहीं खेल रही है तीसरे मैच में भारतिय टीम युवा बल्ले बाजों के साथ खेलने उतरेगी ऐसे में इंग्लैंड के पास दबाव बनाने का मौका होगा सौर अश्ट्र क्रिकेट एसोसियेशन स्टेडियम में करीब 5 साल बाद टेस्ट मैच होगा इस मैदान पर भारत और इंग्लैंड के बीच एक मैच ड्रॉ रहा है भारत ने राजकोट स्टेडियम में दो मैच खेले हैं 2016 में इंग्लैंड के खिलाफ मुकाबला ड्रॉ रहा था जबकि 2018 में वेस्ट इंडीज के खिलाफ भारत ने धमक्केदार जीत दर्ज की थी आपको यहां बताने जा रहे हैं इस वेन्यू पर खेले गए दोनों मैचों के बारे में इंग्लैंड ने जारी टेस्ट सीरीज में पहला मैच 28 रन से जीता जबकि भारत ने दूसरे टेस्ट में वापसी करते हुए इंग्लैंड को 106 रन से हराया